बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। basit ka bawarchi khaana में खुशामदीद। दोस्तों, आज मैंने बनाया बहुत मज़ेदार सा chicken kabsa. बहुत ट्रेंडिंग रेसिपी है। हम रेस्टोरेंट्स में जाके इतने इतने पैसे दे के ये खा के आते हैं, जबकि घर में बहुत कम बजट के अंदर, कम पैसों के अंदर ये मज़ेदार सी रेसिपी बन सकती है। तो मैंने ये कैसे बनाया है, हम आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करते हैं। लेकिन उससे पहले आप जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो टाइमली मिल सके, उनके नोटिफिकेशन। तो फ्रेंड्स, आए हम आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करते हैं कि मैंने कैसे बनाया। साथ इसके हमारे पास Daqoos भी, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपने चिकन के लिए मसाला रेडी कर लेंगे। मैंने एक टीस्पून नमक लिया है, एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर लिया है, एक टीस्पून मैंने सफ़ेद मिर्च का पाउडर लिया है, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर लिया है, एक टीस्पून मैंने garam masala पाउडर लिया है, एक टीस्पून मैंने lemon zest लिया है, यानी लीमू का छिलका लिया है। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। हमारा मसाला जो है वो रेडी हो चुका हुआ है। हमारे चावलों और चिकन के लिए हमें दो इंच का अदरक का टुकड़ा चाहिए, दो प्याज चाहिए इतने से साइज़ के, एक आलू चाहिए और दो टमाटर चाहिए और एक गाजर का इतना सा टुकड़ा चाहिए जिसको मैं कद्दूकश कर लूँगा, बारीक बारीक काट लूँगा, ठीक है। तकरीबन हाफ़ गाजर है। और कुछ मेरे पास किशमिश के दाने हैं, कुछ बादाम हैं, कुछ मेरे पास काजू हैं। तो फ्रेंड, मैं प्याज को काट लूँ, टमाटर को पीस लूँ और फिर आपसे मिलता हूँ, और अदरक भी पीस लूँ। जी दोस्तों, तो हमारी चीज़ें कट चुकी हैं और पिस चुकी हैं। तो अब हम अपनी कुकिंग स्टार्ट करते हैं। क्योंकि ये हमारे पास अरबिक डिश है तो इसके अंदर हम olive oil यूज़ करेंगे। तकरीबन दो तीन टेबल स्पून मैं olive oil यूज़ करूँगा। आप रेगुलर कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले आलू डालेंगे, इन्हें फ्राई कर लेंगे दो मिनट या तीन मिनट के अंदर, जब तक इन पर प्यारा सा कलर नहीं आ जाता। हमारे आलू फ्राई हो चुके हुए हैं। इसके अंदर अब हम प्याज डालेंगे जो हमने काट के रखे हुए थे, और इन्हें भी हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे, एक या दो मिनट भूनेंगे। फ्रेंड, इसके साथ साथ ही मैं इसके अंदर जो है अदरक जो हमने पीसा था मोटा मोटा सा, वो इसके अंदर डाल देंगे और प्याज को हल्का सा ब्राउन करने उन तक फ्राई कर लेंगे। जी दोस्तों, प्याज ब्राउन होने लगा, इसमें चिकन का पीस रख देंगे। मेरे पास आधा roaster स्किन वाला चिकन है, ठीक है। इसे हम फ्राई करेंगे जब तक इस पर प्यारा सा कलर नहीं आ जाता, और इसको पलटेंगे तो कलर आना शुरू हो चुका हुआ है। मुझे वैसे स्किन साइड डाउन पहले रखनी चाहिए थी, लेकिन मैंने बाद में रखी। आप ख्याल कीजिएगा, पहले स्किन वाला पोर्शन नीचे रख लीजिएगा। देखें कितना ज़बरदस्त पे निशान आ गया, यही मुझे चाहिए था। तो फ्रेंड, इसके अंदर अब हमने जो मसाला रेडी करके रखा था वो शामिल कर देंगे, ठीक है। और जो टमाटर की प्यूरी बनाई थी वो भी इसके अंदर हम शामिल कर देंगे। काफ़ी थिक प्यूरी है। और कुछ गरम मसाले हैं, दो तेज़ पत्ते हैं मेरे पास, ठीक है। और एक दाल चीनी का टुकड़ा है और चार पांच मेरे पास लौंग है, ये भी हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। सॉरी, मैं बताना भूल गया था। और जिस लीमू का मैंने जेस्ट उतारा था वो लीमू भी हम इसमें शामिल कर देंगे। वैसे इसमें ब्लैक लीमू जाता है, मुझे एम्प्रेस मार्केट से नहीं मिला तो मैंने सोचा कि ताज़ा लीमू ही डाल देते हैं, ठीक है। तो अब हम इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे जब तक हमारा मसाला भुन नहीं जाता। हमारा मसाला ऑलमोस्ट जो है भुन चुका है, चिकन भी दो पीस में हो चुका था। तो अब हम इसके अंदर चार ग्लास पानी डालेंगे, यानी वन लीटर, एक लीटर पानी इसमें डालेंगे और इसे हिला लेंगे और हम इसे 25 से 30 मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि हमारा चिकन पक जाए, थोड़ा सा उसकी यखनी निकल आए, क्योंकि हम इसमें चावल बॉयल करने हैं। तो इसे हम आधा घंटा पैंतीस मिनट के लिए पकने देते हैं।
जी दोस्तों, पैंतीस मिनट हो गए थे तो आप देख सकते हैं हमारा चिकन जो है वो कुक हो गया होगा। थोड़ी सी कसर तो लाजमी बाकी होगी, जल्दी कुक नहीं होता। हम पीसेस चिकन के निकाल लेंगे और इस यखनी के अंदर हम चावल डालेंगे। मेरे पास डेढ़ कप चावल था जिसको मैंने भिगो दिया था। उसके साथ साथ इसके अंदर मैंने आधा चम्मच नमक डाला है, आधा टेबल स्पून, और जो गाजर कद्दूकश की थी वो डाल देंगे। इन्हें मिक्स करेंगे। अब हमने चावल पकाने हैं तो इसे कवर करके हम तेज़ आग के ऊपर दस मिनट के लिए पकाएँगे ताकि हमारे चावल पक जाएँ, ठीक है। और इसको हम पहले दस मिनट कवर करके तेज़ आग पे हम रख देते हैं। जी दोस्तों, दस मिनट हो गए थे माशाल्लाह से हमारे चावल जो है उन्होंने काफ़ी सारा पानी चूस लिया है, ठीक है। तो अब हम इस चावलों को दम पे रख देंगे तकरीबन बीस मिनट के लिए ताकि हमारे चावल अच्छे से गल जाएं, खिले खिले से चावल बन जाएं। तो आग को मैं बिल्कुल स्लो कर दूंगा और इसे दम पे रख देंगे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो जब तक ये दम पे जा रहा है तब तक हम इसके साथ जो सर्विंग में डिप है डकूस वो रेडी कर लेते हैं। दकूस के लिए मैंने दो टमाटर लिए, उनको बारीक बारीक मैंने काट लिया था अच्छे तरीके से, छोटा छोटा, ताकि कुकिंग टाइम कम से कम हो। एक चुटकी नमक इसमें जाएगा, एक चुटकी इसमें garam masala पाउडर जाएगा, आधा चाय का आधी चुटकी इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर, आधी चुटकी इसके अंदर जाएगी काली मिर्च का पाउडर, और एक टीस्पून के बराबर इसके अंदर मैं डालूँगा olive oil, ठीक है। और इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो गया है तो अब हम इसे कुक कर लेंगे, ठीक है। हमने इसको कुक करना है फ्राई पैन के अंदर, उस वक्त तक पकाना जब तक कि अच्छा सा इसका पेस्ट नहीं बन जाता। हिलाते हिलाते हल्की आग के ऊपर तकरीबन चार से छः मिनट लगेंगे, हमारा दकूस जो है वो रेडी हो जाएगा। आप देखिए मैं इसको प्रेस करता जा रहा था, मैश करता जा रहा था, तो हमारा दकूस ऑलमोस्ट रेडी हो चुका हुआ है। तो हम चूल्हा बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। इसी पैन के अंदर हम दो या तीन टेबल स्पून के बराबर ऑयल डालेंगे। इसमें हम बादामों को पहले रोस्ट करेंगे दो या चार मिनट के लिए, ठीक है। तो बादाम हमारे रोस्ट हो जाएंगे तो उसके साथ साथ इसके अंदर हम काजू डाल देंगे और काजू को भी हम दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। दो मिनट में हो जाएंगे क्योंकि जल्दी हो जाते हैं। और थोड़ी सी इसमें जो किशमिश थी वो डालेंगे और किशमिश को भी हम दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी किशमिश जो है वो फूलने लगी है, फूल चुकी है, इसे अब हम निकाल लेंगे और ये हमारी फ़ाइनल garnishing में जाएगा kabsa के ऊपर। इस ऑयल को हम ज़ाया नहीं करेंगे। हमने जो चिकन पकाया था, बॉयल किया था, उसे हमने फ्राई करना है क्योंकि उसके ऊपर भी हमने थोड़े से बर्निंग मार्क्स लेके आने हैं। आप चाहें तो अगर आपके पास अवन है तो आप इसको अवन में ग्रिल कर लें, लेकिन मैं इसको शॉर्टेस्ट वे बता रहा हूँ तो फ्राई पैन में हम इसे फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा इसके ऊपर हम ज़ीरा पाउडर डालेंगे फ्लेवर के तौर पर और थोड़ा सा हम इसके अंदर garam masala पाउडर डालेंगे ताकि इस चिकन में अच्छे से फ्लेवर आ जाए। इसे पलट लेंगे, थोड़ा सा हिलाएंगे पहले। और अब आप देखिए दूसरी साइड पर कितना ज़बरदस्त कलर आने लगा है, बिल्कुल ऐसे लगा जैसे हमने इसको ब्रॉयल किया है अवन के अंदर, ठीक है। और दूसरी साइड पे भी हम इसके थोड़ा थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा हम garam masala पाउडर डाल देंगे ताकि फ्लेवर इवनली दोनों साइड पे आ जाए हमारे चिकन के अंदर। तो इसे भी हम एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। आप देखें कितना ज़बरदस्त कलर आ गया माशाल्लाह से। तो फ्रेंड्स, ये हो गया हमारा चिकन ऑलमोस्ट कुक।
टेंडर तो वो हो गया था, मैंने उसको चेक कर लिया था, पक चुका था। तो इसे हम उतार लेते हैं और अपने चावलों को देखते हैं जो हमने दम पे रखे हुए थे। चावलों को भी माशाल्लाह से दम आ चुका है, ज़बरदस्त लंबा लंबा चावल, नरम खिला खिला सा। तो फ्रेंड ये हो गया है रेडी। तो अब हम करते हैं इसकी फ़ाइनल प्रेजेंटेशन या फ़ाइनल असेंबलिंग कहते हैं। तो इसे हम डिश आउट करते हैं। प्लेट में मैंने निकाल लिया, इनको फैला देंगे अच्छे तरीके से, जैसे सर्विंग स्टाइल होता है वैसे ही चिकन के पीस हम ऊपर सजा देंगे। ठीक है, दोनों पीस मैंने सजा दिए हैं और थोड़े से हम इस पर काजू डाल देंगे, बादाम डाल देंगे, किशमिश डाल देंगे। तो थोड़ा सा मैं इसको खीरे से डेकोरेट कर लूँगा और Daqoos इसके साथ रख देंगे। ये मज़ेदार सी टमाटर की चटनी समझें तो खीरे से मैंने सजा दिया है। हमारी रेसिपी हो गई कंप्लीट। होप सो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अफ्तार में बनाएं, दावत में बनाएं, मुझे दुआ में याद रखिएगा। और आप बनाएं तो मुझे ज़रूर बताइएगा आपकी रेसिपी कैसी बनी है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। इजाज़त दे दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।